नमस्कार दोस्तों, wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि कल की expiry किस लेवल पे हो सकती है और कल का मार्केट कैसा रह सकता है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। तो मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो, आज की क्लोजिंग 14,819 पे Nifty क्लोज हुआ है, 135 पॉइंट यहाँ पे Nifty चढ़ के बंद हुआ है। कल के वीडियो में मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था कि इवेंट है, इवेंट से पहले मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल होने की कोशिश करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सुबह सुबह एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और Bank Nifty ने जो लो बनाया वो कितना बनाया था आपका 32166 का, और उसी कैंडल में ये रिकवर हो गया था। तो कल मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि अगर मेरे को यहाँ पे मार्केट मिलता है, यानी 32,400 के आसपास मार्केट मिलता है, तो यहाँ पे मैं बाय करने की कोशिश करूँगा। और ऊपर मैंने आपको बताया था कि 33,200 के आसपास मिलता है तो वहाँ पे सेल करने की कोशिश करेंगे। तो आज देखो एग्जैक्टली जो Bank Nifty की जो रेंज रही है वो यही रही है। यहाँ पे सुबह सुबह एक गिरावट आई, उसके बाद एक रिकवरी देखने को मिली और रिकवरी में जो हाई बना वो करीब 33,177 का रहा, वहाँ से फिर सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। क्योंकि ओवरऑल अगर देखा जाए तो यही रेंज है जिसमें Bank Nifty कामकाज कर रहा है, क्योंकि 33,000 एक रेजिस्टेंस दिख रहा था, लेकिन 33,000 कोई रेजिस्टेंस नहीं है, क्योंकि 33,000 से कोई भी प्राइस एक्शन नहीं हुआ है, आप देख रहे हो। लेकिन 33,200 के करीब से ये बार बार यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, तो ब्रेक डाउन हुआ और फिर यहाँ पे ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। ठीक है, सेम चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, जो 32,400 का लेवल है ये एक सपोर्ट का काम कर रहा था। तो एग्जैक्टली यही रेंज मार्केट ने यहाँ पे डिसाइड करी है। तो कल के दिन भी हो सकता है इसी रेंज के अंदर मार्केट वॉलेटाइल रहने की कोशिश कर सकता है। अगर हम आज के हाई को पार करके निकलते हैं तो चांसेस इज़ वेरी हाई कि हम ऊपर की तरफ 33,600 और 700 की तरफ बढ़ सकते हैं। बट उसके लिए कंडीशन यही है कि आज के हाई के ऊपर मार्केट को या अपनी Bank Nifty को सस्टेन करना चाहिए। अगर हम Nifty की बात करें तो Nifty भी एग्जैक्टली इसने जो रेजिस्टेंस का जो पॉइंट था आप देख रहे हो, ये पॉइंट जो है रेजिस्टेंस का, ये आप देख सकते हो, ये आपको दिख रहा है, ये जो पॉइंट है यहीं से आज भी इसने एक गिरावट दिखाई थी। तो अगर ये लेवल निकलता है तो फिर आपको कम से कम 200 पॉइंट की रैली यहाँ पे देखने को मिल सकती है। यानी ये लेवल निकलते ही आप 15,000 तो टच कर सकते हो, इतना पोटेंशियल रहेगा। अब अगर हम 14,900 के ऊपर निकलते हैं तो इस चीज़ को आप क्लियरली यहाँ पे नज़र में रखिएगा इस लेवल को। अगर हम ऑप्शन चेन की बात करें तो देखते हैं यहाँ पे क्या हो रखा है। 14,800 की जो पुट है यहाँ पे आपको दिख रहा है 34785 कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे जुड़े हुए हैं, और कॉल पे कितने हैं 41591 561 कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे जुड़े हुए हैं।
ऊपर की तरफ जाते हैं तो 14,900 की जो पुट है वहाँ पे आप देख सकते हो कोई ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं जुड़े हैं पुट साइड पे। इसका मतलब क्या है कि पुट राइटर्स की हिम्मत नहीं है ऊपर पुट राइट करने की। फ़िलहाल कॉल राइटिंग में आपको दिख रहा है 42942 आपका यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट, यानी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स जुड़े हुए हैं। 14,700 पे आपको तेरह हज़ार टू दो सौ नब्बे के कॉन्ट्रैक्ट दिख रहे हैं और वहीं आपको 14,700 के पुट पे कितना है, 40,317 कॉन्ट्रैक्ट। इसका मतलब क्या है कि कल के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो 14,800 है। अगर 14,800 के नीचे हम फिसलते हैं तो फिर हम वही 14,650 तक गिर सकते हैं और 14,800 के ऊपर कामकाज करते रहते हैं तो हम इसी के बीच में कंसोलिडेशन कर सकते हैं। ख़राब क्या है और अच्छा क्या है वो लेवल है 14,800 के नीचे हम जाते हैं तो चांसेस हैं कि हम 14,700 या 14,650 तक गिर सकते हैं, यानी हम इस लेवल तक दोबारा से आ सकते हैं। ये जो लेवल है हमारा, ठीक है, 14,600 ही मान लो आप इस लेवल को, यहाँ से थोड़ा सा और इसको नीचे शिफ्ट कर दो। ये अगर हम कल नीचे निकलते हैं तो, और अगर ऊपर निकलते हैं इस लेवल के ऊपर तो 15,000 का हमारा टारगेट बन सकता है। तो इस लेवल पे ही आपको ध्यान रखना है expiry के दिन में। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो डाउ फ्यूचर भी दिख रहा है कि 29 पॉइंट यहाँ पे डाउन है और फ़िलहाल तो ऐसा कोई यहाँ पे बड़ा सेलिंग का इंडिकेशन नहीं आ रहा है। तो कल का जो सेशन रह सकता है वो यही रह सकता है, रेंज बाउंड सेशन, यानी अगर हम ऊपर खुलते हैं तो चांसेस वेरी हाई कि हम नीचे की तरफ जाएं और फिर रिकवर हो, और अगर हम नीचे खुल जाते हैं, नीचे गैप डाउन खुलते हैं तो फिर सेलिंग प्रेशर आ सकता है जो कि 14,600 तक या 14,650 तक Nifty को ले जा सकता है और फिर रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो इस टाइप की वॉलेटाइल यहाँ पे expiry हो सकती है, तो उस पर आपको नज़र में रखना है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों। जय।